Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 35 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के इतिहास विषय से। और इसमें हम समझ रहे हैं पाठ ईश्वरसेअनुराग को। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों, आपको याद है ना, पिछली worksheet में हमने ये समझा था कि ईश्वरसेअनुराग यानी अलग-अलग समय पर अलग-अलग जो संत हुए, साधु महात्मा हुए या जो भी जिन्होंने भक्ति को एक नया रूप दिया, उन्होंने ये समझाया कि भक्ति क्या होती है। और जैसा कि हमें मालूम है कि ये जो भक्ति जो शब्द है या जो भी उसका कॉन्सेप्ट है वो दक्षिण भारत से आया और दक्षिण भारत से वो भारत के विभिन्न हिस्सों में पहुंचा। तो आज हम उससे आगे की बात करेंगे। जैसे पिछली बार तो हमने द्वैतवाद और अद्वैतवाद की बात की थी और शंकर की बात की थी हमने, तो लेकिन अब आगे और कौन-कौन से पंथ आए, कौन-कौन से लोग आए जिन्होंने भक्ति को अपने ढंग से बताया कि भक्ति कैसी होनी चाहिए। तो देखते हैं एक बार। आज जो सबसे पहले हम समझेंगे वो है नाथपंथी, सिद्ध और योगी। उनके क्या विचार थे ईश्वर की भक्ति के बारे में। तो आपने देखा होगा हमारी इस worksheet में जो भी लिखा हुआ है उसको किसमें बांटा गया है, उसको बुलेट्स में बांटा गया है, पॉइंट्स में बांटा गया है। तो देखिए इस, इसको इस तरह से लिखने का फायदा ये होता है कि आपको भी अच्छे से समझ में आता है और जब आप इस तरीके से लिखते हैं तो जो आपके सर या मैम हैं उन्हें भी बहुत अच्छे से समझ में आता है। तो चलिए देखते हैं एक बार। नाथपंथी, सिद्ध और योगी। स्थान और समय उत्तरी भारत 12वीं शताब्दी के आसपास। 12वीं शताब्दी का मतलब तो समझते हो, 12वीं शताब्दी का मतलब होता है सन 1100 से 1199 तक। अब उसके आसपास उत्तर भारत में भी किस तरह से ये भक्ति का प्रचार प्रसार हुआ और किन-किन लोगों ने फिर आगे उसको कैसे बढ़ाया, तो वो है ये। उदा-, देखिए जो नाथपंथी सिद्ध और योगी थे उन्होंने साधारण तर्क वितर्क का सहारा लेकर रूढ़िवादी धर्म के कर्मकांडों को और अन्य बनावटी पहलुओं तथा समाज व्यवस्था की आलोचना की। हाँ, उन्होंने देखिए क्या किया कि इससे पहले तक जो कर्मकांड होते थे, कर्मकांड का मतलब भी हमने पिछली वर्कशीट में आपको समझाया कि जो पूजा से संबंधित जो भी कार्य किए जाते हैं उनको हम कर्मकांड कहते हैं, या जो जितने भी उन्हें लगता था कि सारे बनावट की चीज़ें, इससे ईश्वर को प्राप्त नहीं किया जा सकता, तो उन्होंने इन सब चीज़ों की आलोचना की। उन्होंने संसार का परित्याग करने यानी संन्यास का समर्थन किया। उन्होंने ये आ, कहा कि भाई अगर आपको भक्ति पानी है या ईश्वर को पाना है तो संसार का परित्याग करना पड़ेगा, यानी संन्यास लेना पड़ेगा। उनके विचार से निराकार परम सत्य का चिंतन मनन और उसके साथ एक हो जाने की अनुभूति ही मोक्ष का मार्ग है। यानी कहने का मतलब ये है कि संन्यास लेकर आप उसी की भक्ति में, उस ईश्वर की भक्ति में लग जाओ और उन्हीं का ही चिंतन मनन करते रहो और उनके साथ एकाकार हो जाओ, यही मोक्ष का मार्ग है। उन्होंने योगासन, प्राणायाम और चिंतन मनन जैसी क्रियाओं के माध्यम से मन एवं शरीर को कठोर प्रशिक्षण देने की आवश्यकता पर भी बल दिया। तभी तो आपने देखा होगा ना कि बहुत बड़े-बड़े साधु महात्मा किस तरह से तपस्या करते थे और उन्हें उन्होंने योगासन किया, प्राणायाम किया, चिंतन मनन किया, इस तरीके की जो क्रियाएं करके उन्होंने अपने शरीर और मन को एक तरह से बहुत कठोर प्रशिक्षण दिया। उनके द्वारा की गई रूढ़िवादी धर्म की आलोचना ने भक्ति मार्गीय धर्म के लिए आधार तैयार किया, जो आगे चलकर उत्तर भारत में लोकप्रिय शक्ति भी बना। और देखिए यहाँ पर आपको एक चित्र भी दिखाया गया है जिसमें तपस्वियों का एक समूह दिखाया गया कि किस तरह से वो सन्यासी बन जाते थे, उन्हें संसार से कोई मतलब नहीं होता था। फिर इसके बाद बात करेंगे महाराष्ट्र के संतों की। महाराष्ट्र में भी ये जो धार्मिक आंदोलन था, धर्म आंदोलन था, कैसे बढ़ रहा था, कैसे लोगों में उसका प्रचार प्रसार हो रहा था, कौन लोग कर रहे थे, तो इसको हम अब एक बार देखते हैं। स्थान और समय, पंढरपुर महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र में एक जगह पंढरपुर, और वहां पर समय था तेरहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के आसपास। तेरहवीं शताब्दी का मतलब 1200 से 1299 और सत्रहवीं शताब्दी का मतलब 1600 से 1699। इस समय जो महत्वपूर्ण संत थे जिन्होंने इस भक्ति का प्रचार प्रसार किया वो थे संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव, संत एकनाथ, संत तुकाराम, सखुबाई और चोखा मेलाजी। अब इनके आराध्य कौन थे, ये किसकी आराधना करते थे? ये भगवान विट्ठल यानी विष्णु जी का ही एक रूप, उन्हीं की ये आराधना करते थे। इनके विचार क्या थे? व्यक्तिगत देव यानी ईश्वर जन मन के हृदय में विराजमान है। तो इनका विचार ये था कि ईश्वर हमारे मन में, हमारे हृदय में विराजमान है। फिर इन्होंने स्थानीय भाषा यानी कि मराठी भाषा में ही अपने गीत या भजन लिखे। इन संत कवियों ने सभी प्रकार के कर्मकांडों, पवित्रता के ढोंगों और जन्म पर आधारित सामाजिक अंतरों का विरोध किया। देखिए खास बात ये थी कि इन्होंने सभी जो भी अंतर समाज में बने हुए थे, चाहे वो जातिगत अंतर थे, उन सब का इन्होंने विरोध किया। उन्होंने संन्यास के विचार को भी ठुकरा दिया, जो कि नाथपंथी मानते थे संन्यास का, इन्होंने उस विचार को ठुकरा दिया। और किसी भी अन्य व्यक्ति की तरह रोजी रोटी कमाते हुए परिवार के साथ रहने और विनम्रता पूर्वक जरूरतमंद साथी व्यक्तियों की सेवा करते हुए जीवन बिताने को अधिक पसंद किया। यानी कहने का मतलब है, इन्होंने इस बात का विरोध किया कि हम संसार को छोड़ दें, संसार का परित्याग कर दें। नहीं, इन्होंने कहा कि किसी भी व्यक्ति की तरह आप काम भी करते रहें, अपने परिवार की जिम्मेदारियों को भी निभाते रहें और साथ में जो जरूरतमंद व्यक्ति हैं उनकी सेवा करते हुए जीवन को बताएँ, और ये ही ईश्वर को पाने का एक साधन है। उन्होंने इस बात पर भी बल दिया कि असली भक्ति दूसरों के दुखों को बांट लेना है। इससे एक नए मानवतावादी विचार का उद्भव हुआ, जैसा कि सुप्रसिद्ध गुजराती संत नरसी मेहता ने भी कहा था। क्या कहा था? और ये तो गांधी जी का भी प्रिय भजन था। जानते हैं कौन सा? वैष्णव जन तो तेने कहिए रे, पीर पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे तोए, पर दुखे उपकार करे तोए, मन अभिमान ना आने रे। वैष्णव जन तो तैने कहिए जे, पीर पराई जाने रे। तो ये भजन था जो कि गांधी जी का प्रिय भजन था, और इसमें यही बताया गया है कि वैष्णव जन वही जन बहुत बढ़िया हैं जो कि दूसरे की पीर जानते हैं, जो कि दूसरों के दुखों को जानते हैं। तो यही तो महाराष्ट्र के संतों का भी विचार था। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। भगवान विट्ठल यानी विष्णु का एक रूप, उनकी आराधना ने वारकारी संप्रदाय को जन्म दिया, जो पंढरपुर की वार्षिक तीर्थ यात्रा पर जोर देता है। विट्ठल संप्रदाय का भक्ति के शक्तिशाली उपादान के रूप में उदय हुआ तथा लोगों में काफी लोकप्रिय हुआ। और जानते हैं कि महाराष्ट्र में भगवान विट्ठल को बहुत माना जाता है, जो कि विष्णु भगवान का ही एक रूप है। और सखूबाई भी ऐसी ही एक महिला थी जो कि उनको बहुत मानती थी और उन्होंने आगे उसी उन्हीं विचारों का प्रचार प्रसार किया। आप चलिए अब हम करते हैं अपने प्रश्नोत्तर, लेकिन आप मेरे प्रश्नोत्तर देखें, मेरा तो ये सिर्फ सुझाव है, लेकिन पहले इसको आप अपने आप से करने की कोशिश किया करें, और अगर आपको लगता है कि हमें ये समझ नहीं आया ये प्रश्न, तब आप मेरे प्रश्नों में से देख सकते हैं।
तो पहला प्रश्न है कि नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों के विश्वासों और आचार व्यवहार का वर्णन कीजिए। तो देखिए, जो नाथपंथी, सिद्ध और योगी लोग थे, वो दुनिया के त्याग में विश्वास करते थे। उन्होंने पारंपरिक धर्म और सामाजिक व्यवस्था के अनुष्ठान और अन्य पहलुओं की आलोचना की। उन्होंने योगासनों, प्राणायाम और ध्यान के माध्यम से मन और शरीर के गहन प्रशिक्षण पर जोर दिया। तो ये थे उनके आचार विचार और विश्वास, जो कि हमने अभी वर्कशीट में भी समझे हैं। फिर दूसरा प्रश्न, महाराष्ट्र में भक्ति परंपरा का एक महत्वपूर्ण केंद्र कहाँ था? महाराष्ट्र में भक्ति परंपरा का एक महत्वपूर्ण केंद्र पंढरपुर था। और तीसरा प्रश्न है कि जाति के प्रति महाराष्ट्र के संतों का दृष्टिकोण कैसा था? तो देखिए, महाराष्ट्र के सभी संतों ने सभी प्रकार के कर्मकांडों, पवित्रता के ढोंगों और जन्म पर आधारित सामाजिक अंतरों का विरोध किया, यानी जाति पर आधारित अंतरों का भी इन संतों ने बहुत विरोध किया। फिर चौथा प्रश्न है, महाराष्ट्र के कुछ महत्वपूर्ण संतों के नाम बताइए। तो बहुत सारे संत थे, जैसे संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव, संत एकनाथ, संत तुकाराम, सखुबाई और चोखा मेला जी। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो मास्क अवश्य लगा के रखिए, हाथों को साबुन और पानी से नियमित रूप से धोते रहिए और जब भी संभव हो, जब भी उपलब्ध हो, इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।